बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज हम पढ़ेंगे western art. मगरिब का जो आर्ट है वो क्या है, वो कहाँ से स्टार्ट हुआ, किधर से क्रिएट किया लोगों ने, ठीक है। तो इसमें सबसे पहले हम रेनेसेंस के बारे में पढ़ेंगे। रेनेसेंस का मतलब है रीबर्थ, दोबारा से क्रिएट करना, किसी भी पुराने आर्ट को न्यू आर्ट मूवमेंट में डाल देना, उसको रिक्रिएट करना, रीबर्थ करना, ये रेनेसेंस था। इसके अब हम इसमें रेनेसेंस के बारे में पढ़ेंगे। इसके दो प्रिंसिपल्स थे, revival of the classical form of the ancient Greeks and Roman. इसमें उन्होंने ग्रीक और रोमन का जो आर्ट था उसकी क्लासिकल फॉर्म्स को रीबर्थ किया था। उन उनकी बका जो है ग्रीक और रोमन के क्लासिकल फॉर्म्स की, उसको आ, इन, वो रेनेसेंस का प्रिंसिपल था। उसके बाद interest in humanism and assertion of the importance of the individual. और उस आर्ट में जो था इंसान या इंसानियत, ह्यूमनिज़्म था, उसमें इंटरेस्ट था, इंडिविजुअल की इम्पोर्टेंस थी, ठीक है। ये उसके दो प्रिंसिपल थे। एक तो पहले उन्होंने ग्रीक रोमन की क्लासिकल फॉर्म्स का रिवाइव किया, उनको उसकी बका का नाम है रेनेसेंस। दूसरा उसने ह्यूमनिज़्म और इंडिविजुअल जो थे उनकी इम्पोर्टेंस पे आ, काम किया या ज़ोर दिया, वो रेनेसेंस के काम में अक्सर दिखाई देते हैं। आगे ये है कि रेनेसेंस डेवलप कहाँ से हुआ। रेनेसेंस डेवलप्ड मैथमेटिकल और लीनियर पर्सपेक्टिव, मैथमेटिकल और लीनियर पर्सपेक्टिव रेनेसेंस में यूज़ हुआ था। और इसमें किस कितने टाइप के रेनेसेंस आर्ट यूज़ हुआ, how many kinds of perspective use, four kinds हैं, ये काइंड्स भी हम आगे पढ़ेंगे। Which are the four kinds of perspective were developed during the Renaissance? Linear and collar, planar and atmospheric. Linear and collar, atmospheric, ये चार थी। ये शॉर्ट क्वेश्चन भी बन सकता है कि कौन सी पर्सपेक्टिव थी जो रेनेसेंस ने डेवलप की, रेनेसेंस में डेवलप हुई। अच्छा, उसके बाद है southern contemporaries introduce dash as a new medium. जो साउथर्न कॉन्टेम्प्रेरीज थे उन्होंने एक ऑयल पेंट मूवमेंट या न्यू मीडियम इंट्रोड्यूस करवाया था, ठीक है। वो कौन सा था? वो रेनेसेंस में ही हुआ, ऑयल पेंट्स, जो कि हमारे इधर पाकिस्तान में भी बहुत फेमस मीडियम है। ओके, आगे आगे है there is a use of dash in Renaissance. Renaissance में किस चीज़ का यूज़ है? ये जो perspective, light, shadow, proportion, almost ये हर आर्ट में ही यूज़ होता है, लेकिन इसमें पर्सपेक्टिव जो है वो एक डिफरेंट चीज़ है, वो रेनेसेंस में यूज़ हुआ। Perspective, light and shadow, proportion, तकरीबन ये हर आर्ट का हिस्सा होते हैं। पर्सपेक्टिव में भी इसमें न्यू हो। उसके बाद है although the dash is also developed as a specific genre in the mid fifteenth. अब यहाँ पे एक नई चीज़ डेवलप हुई, एक तो ऑयल पेंट डेवलप हुए, दूसरा पोर्ट्रेट्स डेवलप हुए। Renaissance painter achieved the great latitude with the history और narrative pictures in which figure located within a dash. अब उन्होंने यहाँ पे लिखा है कि रेनेसेंस पेंटर्स जो थे वो किस टाइप का, क्या उनका नैरेटिव था पिक्चर या फिगर वगैरह को यूज़ करने में, तो ये सारी तरह से वो यूज़ करते थे। लैंडस्केप है, आर्किटेक्चरल एनवायरनमेंट है, act out a specific story from classical mythology. यहाँ से मतलब लैंडस्केप की तरह भी वो यूज़ करते थे, आर्किटेक्चर इन्वायरमेंट भी यूज़ करते थे, और उसके बाद एक किसी भी अफसानवी किस्से जो थे उसमें से कोई स्पेसिफिक स्टोरी निकालते थे। ये सारा जो था ये उनका रेनेसेंस के जो पेंटर्स थे उनका लैटिट्यूड था। वो हिस्ट्री अपनी पिक्चर या जो paintings थी उन सबको इन चीज़ों के साथ पेश करते थे या बनाते थे। The painter was also able to show dash in a full range of picture postures and poses. जो रेनेसेंस के पेंटर्स थे वो क्या दिखाते थे? मैन, वुमेन एंड चिल्ड्रन, ठीक है, उनके फुल पोस्चर्स और उनके पोजेस दिखाते थे। मोस्टली जो है यहाँ पे फिगर paintings की बात हो रही है। उसके बाद ये नेक्स्ट इसी की ऑप्शंस लिखे हुए थे, लैंडस्केप, एनिमल, एंजल्स, लेकिन इसके जो फर्स्ट ऑप्शन है मैन, वुमेन एंड चिल्ड्रन, यही आएगा। नेक्स्ट है हमारे पास figure drawn from nature based on the observation of dash. अब कहते हैं कि जो paintings में फिगर यूज़ करते थे वो क्या होते थे? वो रियल वर्ल्ड से लेते थे, इमेजिनेशन नहीं होती थी। रेनेसेंस में उन्होंने जो फिगर्स लिए, जो ड्रा किए, वो कहाँ से थे? रियल वर्ल्ड से। उसके बाद Renaissance painter use dash colour, किस टाइप के वो कलर यूज़ करते थे? रिच, वार्म एंड ग्लोइंग, ठीक है। उसके बाद the themes of Renaissance paintings were dash. Renaissance painting जो थी उनकी थीम्स क्या थी? क्लासिकल स्टोरीज यूज़ करते थे। ऊपर भी हमने पढ़ा वो क्लासिकल मैथोलॉजी जो थी उसके अंदर से वो स्टोरीज़ निकालते थे, उसको पेंट करते थे। तो इसी तरह उनकी जो रेनेसेंस की paintings थी उसमें कोई ना कोई स्टोरी होती थी। स्टोरीज जैसे हमारी ट्रेडिशनल स्टोरीज़ हैं, लव स्टोरीज़ हैं, ये भी हम इसमें आगे पढ़ेंगे। Renaissance art was influenced by, ये किससे इंस्पायर्ड था? ये, ये जो सब ऑप्शंस हैं इन सबसे वो इंस्पायर्ड था। Greco Roman, secularism and humanism, individualism, all of these option है, ठीक है। ग्रीको रोमन तो हमने स्टार्ट में ही पढ़ लिया उसके प्रिंसिपल्स में कि वो इससे इंस्पायर्ड थे। सेक्युलरिज्म एंड ह्यूमनिज्म भी हमने दूसरा प्रिंसिपल पढ़ा उसका। इंडिविजुअलिज्म भी दूसरे प्रिंसिपल के अंदर लिखा हुआ था कि जो रेनेसेंस आर्ट था वो इन सब चीज़ों से इंस्पायर्ड था। उसके बाद है who was the eldest architect of the early Renaissance. ये आर्किटेक्ट की बात हो रही है। आर्किटेक्ट भी हमने इसके अंदर पढ़ा था, जो ट्रेडिशनल आर्किटेक्ट ऊपर हमने पॉइंट पढ़ा है फिलिप्पो ब्रुनेलेस्ची एक आ, सबसे बड़े आर्टिस्ट हैं रेनेसेंस के। ये पूछा भी जा सकता है कि फिलिप्पो ब्रुनेलेस्ची जो थे वो कौन थे? ये अर्लीस्ट या ओल्डेस्ट आर्किटेक्ट थे, ठीक है। फिलिप्पो ये बॉर्न वाले जैसे इनकी डेट ऑफ बर्थ से ये इतनी ख़ास इंपॉर्टेंट नहीं है। अच्छा, ये है ब्रुनेलेस्ची जी बर्थ प्लेस जो थी फ्लोरेंस और इटली में पैदा हुए। ब्रुनेलेस्ची कौन थे? आर्किटेक्ट थे और एक इंजीनियर थे। ये ये जो टॉपिक्स हैं एमसीक्यूज़ में ही तकरीबन सारा टॉपिक जो है ना वो कवर हो जाएगा इसका। अभी हम रेनेसेंस पढ़े थे, अब ये रेनेसेंस का सबसे बड़ा आर्टिस्ट है। Who developed linear perspective. Linear perspective जो था किसने डेवलप किया? ब्रुनेलेस्ची ने, ठीक है। Who was the one of the pioneer of early Renaissance architect in Italy. अब इटली में ही सबसे जो इंस्पायर्ड या uh, सबसे एडिक्टेड आर्टिस्ट था वो कौन था? ब्रुनेलेस्ची। ब्रुनेलेस्ची का मेजर वर्क पढ़ेंगे dome of Santa Maria del Fiore, ठीक है। ये इसकी एक painting थी dome of Santa Maria del Fiore. अच्छा, ये उसकी painting के बारे में पूछा हुआ है और ये इम्पोर्टेंट है। Cathedral of Santa Maria del Fiore was built, कहाँ कब कब इसको बनाया गया painting को? ये आर्किटेक्ट था, ये कोई painting वगैरह नहीं थी। Cathedral of Santa Maria del Fiore जो है ये मेरे ख्याल में किसी चर्च चर्च का डोम वगैरह है, ठीक है। चौदह सौ पच्चीस से चौदह सौ इकतालीस तक ये बना। Brunelleschi was died in dash in Florence, ये उनकी डेट ऑफ डेथ है पंद्रह अप्रैल चौदह सौ छियालीस। Lorenzo Ghiberti was an Italian, अब ये दूसरा पेंटर आ गया, Lorenzo Ghiberti was an Italian Renaissance architect. ये भी आर्किटेक्ट है, पहला आर्किटेक्ट हमने पढ़ा ब्रुनेलेस्ची और ये लोरेंजो गिबर्टी, ये भी आर्किटेक्ट थे। उसके बाद इनकी डेट ऑफ बर्थ है। उसके बाद है इनकी वो फ्लोरेंस में पैदा हुए थे, ये प्लेगो में पैदा हुए और इटली की ही लोकेशन है। आगे इनकी काम के बारे में पूछा गया है कि लोरेंजो गिबर्टी जो है इसका मास्टरपीस क्या था? Doors of baptistery, which is the masterpiece of Lorenzo Ghiberti. इसका उनका जो हमने पढ़ा वो कैथेड्रल, वो the dome of cathedral Santa Maria del Fiore था। और ये जो है लोरेंजो गिबर्टी, इसके डोर्स ऑफ बैप्टिस्ट्री, ठीक है, ये इनका काम था। ये किसी चीज़ के आई थिंक बैप्टिस्ट्री भी कोई चर्च है या आ, शायद कोई बिल्डिंग है, उसके डोर्स इन्होंने पेंट किए थे या डिज़ाइन किए थे। ये इसका आ, इनका आर्किटेक्ट ही था। उसके बाद है लोरेंजो गिबर्टी ने स्टैचू बनाया, ये बहुत इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज़ है। How many bronze statue, bronze के स्टैचू बनाए थे इन्होंने लोरेंजो गिबर्टी, तीन स्टैचूज़ बनाए थे, हम उनके नाम भी आगे पढ़ेंगे। Which statues were made by Lorenzo from the following? S T Stephen mean standing Stephen, standing John Baptist, ठीक है, Saint Matthew, all of the. ये तीन इनके नाम हैं। लोरेंजो गिबर्टी ने तीन स्टैचू बनाए ये इनका स्कल्पचर था, ठीक है। S T Stephen, standing Stephen, S T John Baptist, Saint Matthew, ये तीन इनके, ठीक है। आगे इन्होंने पूछा हुआ है सेंट मैथ्यू कब बना, तो नाइनटीन, फोर्टीन नाइनटीन से फोर्टीन ट्वेंटी थ्री में। S T जो, John the Baptist was made in fourteen zero five to seventeen. Next है डैश स्टैंडिंग स्टीफन कब बनाया इन्होंने, फोर्टीन ट्वेंटी एट में बनाया, ठीक है। Where are located bronze statue of Lorenzo Ghiberti. अब यहाँ पे जो है, अब इसके ये सारे जो स्टैचूज़ हैं इनके बारे में पूछा गया है कि वो कहाँ लोकेटेड हैं, फ्लोरेंस में, इटली में, ठीक है। पैदा ये प्लेगो में हुए थे, लेकिन इनके जो स्टैचूज़ हैं ये फ्लोरेंस और इटली में पड़े हुए हैं। Lorenzo Ghiberti is the best known for reliefs. Reliefs क्या हैं, ये कार्विंग, जैसे ये आर्किटेक्ट थे, कार्विंग करते थे डोर्स वगैरह पे, या वो इनकी जो थी रिलीफ्स एक ना कार्विंग की तरह का आ, है काम, ठीक है, उसके लिए ये जाने जाते थे। आर्किटेक्ट भी थे, आर्किटेक्ट में ही ये आ जाता है रिलीफ। नेक्स्ट हम एक और आर्टिस्ट पढ़ रहे हैं इसी रेनेसेंस का, Donatello was one of the most dash artist of the influential, ठीक है, uh, बहुत अच्छे आर्टिस्ट थे डोनाटेलो किस रेनेसेंस के। उसके बाद इनकी डेट ऑफ बर्थ है थर्टीन एटी सिक्स। डोनाटेलो कहाँ पैदा हुए, ये फ्लोरेंस में पैदा हुए थे, जहाँ पे ब्रुनेलेस्ची पैदा हुए। और इनका काम क्या है, ब्रॉन्जे डेविड, इन्होंने भी इन्होंने भी स्टैचू बनाया था, ठीक है। ये ब्रॉन्जे डेविड और ये बहुत इंपॉर्टेंट है, और इनका जो पूरा नाम है इसको जहन में रखें, मेरे ख्याल में इधर पूरा नाम नहीं लिखा हुआ। Donatello, which is Donatello's famous work, इनका सबसे फेमस वर्क क्या था, ठीक है, दी ब्रॉन्जे डेविड, इन्होंने डेविड का स्टैचू बनाया था। व्हेन डेविड वाज स्कल्प्टेड, ये स्टैचू कब बना, fourteen to fourteen thirty two thirty five में। What is the size of David, life size है ब्रोनल डेविड, ठीक है। ब्रॉन्जे डेविड का ये जो फर्स्ट स्टैचू था ये लाइफ साइज़ है। लाइफ साइज़ मीन कि वो उसको देखने से एक आइडियल, जैसे पूरी ह्यूमन बॉडी या उसका साइज़ जो है वो लाइफ साइज़ है, ठीक है। Which is another major work of Donatello, इसका दूसरा काम कौन सा है, मार्बल कैंटोरिया। ये इनका मार्बल कैंटोरिया इन्होंने जो बनाया था, ये इनका सेकंड मेरे ख्याल में मेजर वर्क है। व्हाट इज़ कैंटोरिया, ये एक सिंगिंग गैलरी है। तो ये ऊपर जो मार्बल कैंटोरिया है ये मे बी इन्होंने डिज़ाइन की हो। आ, तो अब इनके हमने तीन इधर काम जो है ना पढ़ लिए हैं।
एक तो मार्बल कैंटोरिया पढ़ लिया और एक डेविड, सॉरी दो ही पढ़े हैं। ओके, उसके बाद कैंटोरिया, ये सिंगिंग आर्ट गैलरी जो थी इन्होंने डिज़ाइन की थी या बनाई थी, ये कब बनी थी? चौदह सौ तैंतालीस से लेकर अड़तालीस के बीच में। First time in Europe European sculpture he added dash. अब ये जो डोनाटेलो थे इन्होंने पहली बार स्कल्पचर के अंदर एक्सप्रेशन डाला। क्या इसने डाला था? एक्सप्रेशन स्कल्पचर्स के अंदर। मीन वो लिवली लगता था, कैसे जैसे उसमें एक्सप्रेशंस हैं, उसके एक्सप्रेशन से शो हो रहा था वो एनर्जेटिक है, वो खुश है, वो सैड है, वो उनके स्टैचू से ही वाज़ेह हो रहा था। The Penitent Magdalena is a dash sculpture, ये भी उनका एक और स्कल्पचर था, वुडन स्कल्पचर था, लकड़ी का इन्होंने बनाया था। है किसका ये? डोनाटेलो का, पेनिटेंट मैगडलिना। ओके, उसके बाद है Penitent Magdalena is a dash sculpture, ये जाइंट है, मीन बहुत बड़ा स्कल्पचर था। ये यहाँ पे थोड़ी सी मिस्टेक है, जाइंट लिखना था इन्होंने। Penitent Magdalena was sculpted in 1453 to 55। First painter to employ the new technique was Masaccio. अब यहाँ पे आ, कि जिसने न्यू टेक्निक्स की यूज़ वो मसैशियो थे, क्योंकि मेरे ख्याल में जो स्टार्ट में हमने पढ़े हैं तीन आर्टिस्ट, इन्होंने रीबर्थ किया हो, मे बी आइडियाज़ पुराने हों या कुछ ऐसे। मसैशियो जो थे इन्होंने न्यू टेक्निक्स को यूज़ किया। Which was the greatest invention of Masaccio in Italian Renaissance. अब ये मसैशियो के बारे में पूछ रहे हैं कि ऐसा उन्होंने क्या इन्वेंट किया था रेनेसेंस में, तो उन्होंने साइंटिफिक पर्सपेक्टिव यूज़ किया। साइंटिफिक मीन मे बी एक बैलेंस्ड पर्सपेक्टिव हो मेजरमेंट्स के साथ, वो इन्होंने ऐड किया था। ठीक है, मसैशियो कब पैदा हुए? 1401 में। मसैशियो वाज बॉर्न, कहाँ पैदा हुए? वल्डर्नो में, वेल्डर्नो में। ठीक है, Masaccio made use of both dash perspective in his frescoes. जो इन्होंने फ्रेस्कोज बनाए उसमें लीनियर एंड एरियल पर्सपेक्टिव दोनों तरह का इन्होंने काम यूज़ किया। किसने? मसैशियो ने। Which is the masterpiece of Masaccio. Masaccio का सबसे मास्टरपीस क्या था? दी होली ट्राइनिटी। अब ये इम्पोर्टेंट एमसीक्यूज़ है जो फ्रेस्कोज वाला है। Masaccio made use of both, इसने लीनियर एरियल दोनों तरह के फ्रेस्कोज जो थे वो यूज़ किए थे। मास्टरपीस क्या है? होली ट्राइनिटी। अब इसकी हम पेंटिंग पढ़ रहे हैं। मसैशियो कौन था? ठीक है, ये इन्होंने जो न्यू टेक्निक इंट्रोड्यूस करवाई रेनेसेंस में वो मसैशियो थे। होली ट्राइनिटी इनका सबसे बड़ा मास्टरपीस था। फिर पर्सपेक्टिव इन्होंने लेके आए, साइंटिफिक पर्सपेक्टिव, उसमें किस तरह का यूज़ किया, लीनियर और एरियल पर्सपेक्टिव का यूज़ किया। उसके बाद होली ट्राइनिटी जो इनकी पेंटिंग थी कब पेंट हुई? Fourteen twenty five to twenty seven में।
अब होली ट्रिनिटी के बारे में पूछा हुआ है कि इसकी थीम क्या थी, आइकॉनिक थीम थी इसकी। अच्छा, नेक्स्ट इसके बारे में लीनियर एरियल पर्सपेक्टिव का हमने ऊपर लफ्ज़ पढ़ा, तो इसमें इन्होंने लीनियर पर्सपेक्टिव जो है उसकी डेफिनेशन दी हुई है। What is linear perspective? A mathematical system using a vanishing point to create the illusion of distance. एक ऐसा मैथमेटिकल सिस्टम जिसमें एक वैनिशिंग पॉइंट इन्होंने यूज़ किया है डिस्टेंस की इल्यूजन क्रिएट करने के लिए। मतलब उस एक वैनिशिंग पॉइंट पे आके हमें इफ़ेक्ट पता लग जाता है कि ये ऑब्जेक्ट कितनी दूर जा रहा है या ये डिस्टेंस जो कितनी दूर जा रहा है या कितनी पास आ रहा है, एक इल्यूजन नज़र आ रही है हमें उसके अंदर से, ठीक है। ये इसकी डेफिनेशन है। A mathematical system using a vanishing point to create the illusion of distance. Which kind of perspective Masaccio used in his paintings? अब लीनियर और एरियल दोनों ही थे इसके, इनके काम में, तो इन्होंने इधर लीनियर को मेंशन किया हुआ है। I think कि ये दोनों आने चाहिए थे, लेकिन शायद इस काम में इन्होंने पूछा हो होली ट्राइनिटी में। Which kind of perspective Masaccio use in his painting? Yes, linear perspective. Masaccio's dash is renowned in the painting world. Use of light, vanishing point, colour and spatial context. यहाँ पे मसैशियो के का painting के बारे में सबसे जो जानी पहचानी बात है वो उन्होंने पूछी है कि उसकी use of light, vanishing points, colour and spatial context, क्योंकि इसने मेरे ख्याल में साइंटिफिक पर्सपेक्टिव पे काम किया है, तो इसमें पर्सपेक्टिव में ये सब बहुत ज़रूरी है। लाइट का यूज़, एक वैनिशिंग पॉइंट जिधर जाते हुए हमें फील हो रहा है कि ये डिस्टेंस यहाँ जा रहा है, वहाँ जाके स्टॉप हो रहा है। कलर एंड स्पेशल कॉन्टेक्स्ट, ये इसके सब चीज़ें थी। Where are Masaccio's famous paintings? Masaccio की जो फेमस paintings हैं वो किधर पड़ी हुई हैं? नहीं, सॉरी सॉरी, विच आर, कौन सी हैं? Tribute money, crucifixion, explosion from the garden of Eden. ठीक है, ये इनकी तीन paintings हैं, बहुत फेमस है, आप इनको गूगल करके देख सकते हैं। Tribute money, crucifixion, explosion of the explosion from the garden of Eden. Adoration, adoration of Magi was painted, ये भी इनकी एक काम है, फोर्टीन ट्वेंटी एट में पेंट हुआ। ट्राइब्यूट मनी ये कब पेंट हुआ, ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, painting ये कब पेंट हुई, ठीक है, मैं एक बार रीड कर देती हूँ। Fourteen twenty seven, explosion from the garden of Eden fourteen to fourteen twenty seven. Trinity, Holy Trinity शायद पीछे भी पढ़ा हमने, fourteen twenty seven. Crucifixion fourteen twenty six. Michelangelo was a dash, ये बहुत इंपॉर्टेंट आर्टिस्ट आ गए हैं यहाँ से, ये हम इसका फिफ्थ आर्टिस्ट पढ़ेंगे, माइकल एंजेलो। माइकल एंजेलो जो है ये कौन थे? ये पेंटर भी थे, स्कल्प्टर भी थे, आर्किटेक्ट भी थे और पोइट भी थे, ठीक है। माइकल एंजेलो, इसका आप जहन में रखें शुरू वाले हमने दो आर्टिस्ट जो पढ़े वो आर्किटेक्ट थे, तीन आर्टिस्ट तकरीबन आर्किटेक्ट थे, फिर पेंटर भी हमने पढ़े। माइकल एंजलो जो हैं ये ऑलराउंडर हैं, पेंटर हैं, स्कल्प्टर हैं और पोइट भी हैं। माइकल एंजलो कब पैदा हुए? छः मार्च चौदह सौ पचहत्तर में। Michelangelo was born at Caprese Italy. ठीक है, ऑलमोस्ट सारे इटली में ही पैदा हुए हैं, उनके डिफरेंट सिटीज़ के नेम लिखे हुए हैं। Which is the world renowned sculpture of, world renowned sculpture of Michelangelo? David. कौन सा सबसे ज़्यादा इनका रिनाउंड था? माइकल एंजेलो का डेविड। डेविड हमने डोनाटेलो का भी डेविड पढ़ा है, देखते हैं इनमें क्या डिफरेंस है। व्हाट इज़, वो जो डोनाटेलो का डेविड था वो लाइफ साइज था, अब इनकी स्पेसिफिक हाइट दी हुई है। What is the height of David? 5.17 metre. The that statue represent the biblical hero David. ये उनके हीरो थे डेविड, कोई इनके रिलीजियस हीरो थे, ठीक है, उनको उसने स्कल्पचर किया, उनको बनाया, ठीक है। David was created in 1501 to 4। David किस चीज़ की सिंबल है, उसने किस क्या सोच के इसको बनाया था? David a symbol of, sorry, David a symbol of strength and youthful human beauty, ठीक है, वो उन्होंने इतना एनर्जेटिक बनाया, एक मूवमेंट में था, उसके, उसकी पावर, स्ट्रेंथ, एक इंसान की खूबसूरती जो थी उसने दिखाई। पीटा जो है, ये पीटा भी इनका एक सेकंड स्टैचू है, इन्होंने बनाया। पहला है डेविड। अब ये डेविड जो है ये बिब्लिकल हीरो इन्होंने क्रिएट किया था। आ, किसने? मेरे ख्याल में माइकल एंजलो ने, सॉरी सॉरी माइकल एंजलो ने। डोनाटेलो जो थे वो स्टार्ट में थे। पीटा जो है इनका सेकंड है। पीटा कब क्रिएट हुआ, कब स्कल्प्ट हुआ? 1498 टू 99 में, ठीक है। Michelangelo carved Pieta out of a single block. ये बहुत इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज है। जो पीटा है वो उसे किस पे बनाया था? मार्बल का एक ब्लॉक था, उसके ऊपर कार्विंग करके, रिलीफ करके, कार्विंग करके इन्होंने उसके ऊपर स्कल्पचर ड्रा किया और उसको सिंगल ब्लॉक में से उसको आउट किया, या फिर वो इस तरह की फॉर्म में था कि वो एक ब्लॉक में से बाहर निकल रहा था, ठीक है, एक थ्री डी फॉर्म में मार्बल का वो ब्लॉक था। पीटा जो सेकंड इनका स्टैचू है। पहला लाइफ साइज था, पहला लाइफ साइज नहीं, 5.17 मीटर था, ठीक है। बिब्लिकल हीरो हैं इनके, वो पीटा जो है सेकंड इनका स्टैचू था। The shape of Pieta as a whole is a triangle, ठीक है। ये मैंने एक छोटा सा इधर ड्रा किया हुआ है कि एक ब्लॉक है मार्बल का, उसके अंदर इस शेप में से ये आउट हैं। Which one of the following most expressive work of the Michelangelo's career?
ये जो इसमें पूछा हुआ है कि माइकल एंजेलो के कैरियर का सबसे एक्सप्रेसिव वर्क था, सबसे एक्सप्रेसिव वर्क, ठीक है, Pieta. The Sistine Chapel frescoes was painted in dash, ठीक है, eight fifteen zero eight to twelve. ये इनका थर्ड स्टैचू है या इनका थर्ड वर्क है, सॉरी स्टैचू नहीं है। Sistine Chapel frescoes, Sistine Chapel के फ्रेस्कोज बनाए थे, पेंट किए थे, ठीक है। ये इम्पोर्टेंट टॉपिक है, ये पंजाब यूनिवर्सिटी के लॉन्ग क्वेश्चन में आया हुआ था। The Sistine Chapel frescoes were dash foot long, ten thousand feet long. Sistine Chapel के जो फ्रेस्कोज थे वो टेन थाउजेंड फीट लॉन्ग थे, इतना बड़ा उन्होंने बनाया। The painting of chapel are filled with the scene from Old Testaments. Sistine Chapel की जो paintings थी, एक शायद एक ये बिल्डिंग है, उसके अंदर जो इंटीरियर है उनका जो डिज़ाइन किया हुआ है उसके अंदर क्या क्या सीन्स यूज़ किए गए हैं, वो ओल्ड टेस्टामेंट्स यूज़ किए गए हैं। Which one of the following is Renaissance largest frescoes, ठीक है, ये रेनेसेंस की सबसे बड़ी फ्रेस्कोज क्या है? लास्ट जजमेंट। लास्ट जजमेंट जो है एक बहुत बड़ी painting है जिसमें बहुत सारे लोग हैं इकट्ठे, उनकी गैदरिंग सी दिखाई हुई है। ये रेनेसेंस की सबसे लार्जेस्ट फ्रेस्कोज है। ये पूछ सकते हैं फ्रेस्कोज लार्जेस्ट जो है रेनेसेंस की वो कौन कौन सी है? लास्ट जजमेंट है। Michelangelo died 18 फरवरी 1564। उसके बाद मोस्ट इम्पोर्टेंट, मेरे मोस्ट फेवरेट लियोनार्डो da Vinci, आप सब भी इसको जानते होंगे। लियोनार्डो da Vinci जो है Italian Renaissance polymath, painter, sculptor, architect, musician, mathematician, engineer, inventor, anatomist, geologist, cartographer, botanist and writer. क्या क्या ये हैं और क्या क्या नहीं हैं। लियोनार्डो da Vinci जो थे ये बहुत एजुकेटेड, ठीक है, इनका साइंस से, मैथ से, हर तरह से इनका ताल्लुक था, इसीलिए इनकी जो मोनालिसा है वो बहुत फेमस है, हर लिहाज से वो बैलेंस्ड है, उसका प्रोपोर्शनल मेजरमेंट्स उनकी सारी जो है वो बहुत बैलेंस्ड है। ये अब वो यहाँ से लियोनार्डो की एजुकेशन का अंदाज़ा लगा लें आप। पेंटर भी थे, sculptor, architect, musician, mathematician, engineer, inventor, entomo anatomist, geologist, cartographer, botanist and writer, सब कुछ थे वो, ऑल राउंडर, ऑल राउंडर। कब पैदा हुए? 15 अप्रैल 1452 में। Who is known for his enduring work Last Supper.
ये इनकी बहुत अच्छी, बहुत फेमस painting थी लियोनार्डो डा विंची की। लास्ट सपर जो है वो आखिरी खाना जो इनका शायद ऑफिस का था, स्टाफ था, जो भी था। Last Supper was painted eighteen fourteen eighty two. ये लास्ट सपर जो थी ये बहुत अच्छी painting है। एक टेबल पे सब बैठे हुए हैं और एक तरतीब से बैठे हुए हैं। उनका जो विंडोज़ थी, वॉल थी उस painting में बड़ी बैलेंस्ड थी। कब पेंट हुई? Eighteen fourteen eighty two to ninety nine. The technical perspective in the Last Supper is incredible. Technical perspective use किया हुआ उन्होंने, टेक्निकल इतना उसका अमेजिंग, बिल्कुल ऐसे जैसे वो एक अच्छी बैलेंस्ड पिक्चर है या रियल सीन है, इस तरह का उसका सीन था। Every single element of the painting one's attention stay to the Christ head. Christ head, ये इनका हेड होगा मे बी, उसकी तरफ सबकी अटेंशन थी। तो ऐसे उन्होंने पेंट किया कि उन सब की एक एक एलिमेंट जो था, उसकी डायरेक्शन जो थी, स्टेट, उनकी अटेंशन क्राइस्ट हेड की तरफ थी। ठीक है, ये ऐसे एक टेबल था और उस पर सब बैठे हुए थे। The subject of the Last Supper is dash final meal with his apostles Christ. ये लास्ट सपर जो था ये किसका लास्ट मील था? ये क्राइस्ट का लास्ट मील था with his apostles. The balanced composition is anchored by the equilateral triangle formed by dash body, Christ body. ये सारी जो painting है क्राइस्ट बॉडी के गिर्द ही रिवॉल्व कर रही है। उन्हीं का लास्ट फूड थी, लास्ट खाना था, लास्ट सपर जिससे नाम दिया, वो अपने होस्ट के साथ, अपोस्ट के अपोस्टल्स के साथ थे। ठीक है, उन खाना खा रहे थे। उसमें बहुत अच्छी बैलेंस्ड कंपोजिशन थी, एक बराबर एक ट्रायंगल थी उनकी क्राइस्ट की बॉडी से जो रिलेट कर रही थी। These ideal geometric forms refer to the dash interest in Neoplatonism. Renaissance के प्लेटोनिज्म में, नियो प्लेटोनिज्म में, में भी एक मूवमेंट हो, इसके अंदर इन्होंने एक बहुत आइडियल ज्योमेट्रिक फॉर्म्स को रेफ़र किया। These ideal geometric forms refer to the Renaissance interest in Neoplatonism. ये जो आइडियल ज्योमेट्रिक फॉर्म उन्होंने यूज़ की, उन्होंने रेनेसेंस का इंटरेस्ट डाल दिया नियो प्लेटोनिज्म में। ठीक है, the twelve apostles are arranged in four groups of three. ये पिछली painting की लास्ट सपर की ही बात हो रही है कि बारह लोग थे जो इन जिनको ऐसे इन्होंने अरेंज किया हुआ था कि वो फोर ग्रुप्स बना रहे थे, थ्री थ्री लोग मिलके। ठीक है, there are also dash in the windows in the painting. Three windows भी थी उस painting में।
The number three is often reference to the Holy Trinity in Catholic art. Number three जो था उन्होंने as a code number use किया हुआ था या उससे वो कुछ शो कर रहे थे Holy Trinity in Catholic art. Maybe third उनकी होली ट्राइनिटी हो कैथोलिक आर्ट में, वो उस नंबर को भी इन्होंने शो किया हुआ था क्योंकि फोर फोर पीपल के थ्री ग्रुप बनाए हुए थे, थ्री ही उसके अंदर विंडोज़ थी, तो there is something for number three is often reference to the Holy Trinity in Catholic art. The number uh, dash is important in the classical tradition. Uh, number four is important classical tradition. उनके जो नंबर फोर था वो भी इम्पोर्टेंट था। The dash depiction of the figure in the painting, the life size figure थे, मतलब वो एक रियल रियल साइज जो था डिपिक्शन थी उस पेंटिंग में लास्ट सपर में, ठीक है। The figure of the disciples are grouped in a dash trinity formation around the Christ, triangular. यहाँ पे क्या है, डिसिप्लिन या जो ग्रुप था, पीछे भी हमने ये पढ़ लिया एमसीक्यूज के, वो किस फॉर्म में थे, triangular. Which is the masterpiece of Leonardo da Vinci? सबसे ज़्यादा मास्टरपीस वर्ल्ड फेमस पेंटिंग कौन सी है? मोनालिसा है। मोनालिसा कब पेंट हुई? 1506 से 1509 के दरमियान, मीन इतने साल लग गए, तीन साल के बीच बीच में ये पेंट हुई थी। Mona Lisa's mysterious smile has inspired many writer, singer and painters. जो मोनालिसा की पेंटिंग में ख़ास बात है उसकी मिस्टीरियस स्माइल है, आउटस्टैंडिंग, आउटस्टैंडिंग बिल्कुल, ठीक है, गॉर्जियस स्माइल से वैसे बहुत से राइटर, सिंगर, पेंटर इंस्पायर्ड हुए। The Adoration of the Magi was painted in dash 1480 में, आ, ये इनकी एक और पेंटिंग है, Adoration of Magi was painted, ठीक है। Leonardo da Vinci was concern with the last with the laws of dash which uh, gratefully greatly informed his work as a painter, sculptor, inventor and draftsman. Science and nature was concerned with the laws of. यहाँ पे ये लिखा हुआ है कि लियोनार्डो किस चीज़ के साथ कंसर्न था बहुत ज़्यादा, साइंस और नेचर दोनों, नेचर और साइंस। आलमोस्ट जो साइंस है वो नेचर से ही इंस्पायर्ड है टोटली। तो ये नेचर और साइंस के लाज थे, उनसे बहुत इंस्पायर्ड था। अपने वर्क्स में वो दिखाता था, ठीक है, कि उनके काम को देख के एक्सप्लेन हो जाता था कि वो एक अच्छे पेंटर हैं, स्कल्प्टर हैं, इन्वेंटर हैं, ड्राफ्ट्समैन हैं, ठीक है। Most famous painting in the world of Leonardo is Mona Lisa. ये मोनालिसा, मोनालिसा जो है लियो, लियोनार्डो की पेंटिंग है, वर्ल्ड फेमस है। उसके बाद है जी इनकी डेट ऑफ डेथ टू मई फिफ्टीन नाइनटीन में इनकी डेथ है।
आगे बहुत इम्पोर्टेंट राफेल आर्टिस्ट हैं ये, इन्होंने मैडोनास पे काम किया था, यंग गर्ल्स पे, ठीक है। ये राफेल जो हैं, हम्म, हमेशा इसको रेनेसेंस का लीस्ट छोटा, मतलब सबसे एंड पे पढ़ा है तो छोड़ देते हैं, लेकिन इसको बहुत गौर से समझ के पढ़ना चाहिए। ये बहुत जगह बहुत पेपर्स में आया हुआ है। Raphael is best known for his Madonnas, ठीक है, which is Raphael's large figure composition in the palace of Vatican in the Rome. Madonnas, ठीक है, ये इनकी सबसे ज़्यादा इस पूछा गया राफेल की लार्ज फिगर कंपोजिशन क्या है जो उन्होंने वेटिकन या रोम के पैलेस में पेंट की थी। राफेल कब पैदा हुए? 6 अप्रैल 1483 में। Raphael was born in dash Urbino, Italy में ये भी पैदा हुए। Dash was an altar piece in the church of Saint Domina, Mount Crucifixion, ठीक है। ये इनके पांच जो हैं वो काम हैं जो कि बहुत इम्पोर्टेंट हैं। Madonnas, Mount Crucifixion, Three Graces, the King's Dream, Marriage of Virgin. यहाँ पे ये इनके फाइव वर्क्स हैं, ये आप इसको मार्क कर सकते हैं। Madonnas, Mount Crucifixion, Three Graces, the King के Knight's Dream, Marriage of the Virgin. अच्छा, अब आगे इनकी paintings के बारे में पूछा। माउंट क्रूसिफिकेशन कब बनाई? 1502 में। Mount Crucifixion was a dash theme, religious theme थी। राफेल ने थ्री ग्रेसेस कब बनाई? 1504 में। What was the theme of Three Graces? Classical mythology. Classical mythology जो थी, ये थ्री ग्रेसेस तीन लड़कियां थी जो इन्होंने यंग गर्ल्स बनाई थी, तो ये उनकी जो थीम थी वो क्लासिकल मिथोलॉजी थी। के नाइट ड्रीम पेंट किया 1504 में। The subject of Kay Night Dream was taken from an epic poem Punic. Marriage of the Virgin ये 1504 में पैदा हुई। ऑलमोस्ट रेनेसेंस यहाँ पे एंड हुआ। ये इनकी एक्सप्लेनेशन नहीं है, इसके जो राफेल थे उनके काम की एक्सप्लेनेशन नहीं है, लेकिन ये इनके काम है। Madonnas, Mount Crucifixion, Three Graces, the Kay Night Dream and Marriage of the Virgin. ये आज हमने पढ़ा western art. नेक्स्ट इंशाल्लाह हम western art की हिस्ट्री पे बात करेंगे।